अगर मैं बात करूँ यूपी नीट mbbs counselling की, यूपी यूजी काउंसलिंग की, तो अबाउट काउंसलिंग में जब जाओगे UP NEET dot G O V dot in पे, तो यूपी नीट यूजी ब्रोशर आ चुका है, जिसमें आप पूरा डिटेल देख सकते हो कि क्या कंडीशंस है, कैसे काउंसलिंग होगा, एडमिशन का प्रोसीजर क्या है, पेमेंट कितना है, बॉन्ड। देखो यूपी में जो बात था बॉन्ड का, यहाँ पे एक स्टूडेंट ने पूछा था मेरे से कि टू ईयर का बॉन्ड है, अगर आप बॉन्ड के राशि देखोगे तो दस लाख रुपया का है। ये बॉन्ड को पूरा ध्यान से पढ़ना है आपको। ये ब्राउज़र आपके सामने है और ये देख सकते हो जो government मेडिकल कॉलेज है, किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज नाइनटीन इलेवन का कॉलेज है, टू फिफ्टी सीट्स अवेलेबल है और स्टेट कोटा में टू हंड्रेड टेन सीट्स अवेलेबल है। S N medical college Agra, ये सारा डिटेल कब एस्टेब्लिशमेंट है ये देख के आप अपना एस्टेब्लिशमेंट ईयर से भी चॉइस फिल कर सकते हो। जो जितना ओल्ड कॉलेज होता है उतना अच्छा होता है। तो आपके सामने यहाँ पे सारे कॉलेजेस दिख गए हैं। इस तरह से आप देखोगे तो नंबर ऑफ सीट्स जो यूपी में गवर्नमेंट का है थ्री टू डबल थ्री, जो स्टेट कोटा का है, मतलब बत्तीस सौ तैंतीस सीट पे पूरा गवर्नमेंट कॉलेजेस का काउंसलिंग होगा। और जो बीडीएस की बात करें तो इक्यावन सीट्स यहाँ पे दिख रहा है। और बीडीएस अगर private की बात करें, आप mbbs private कॉलेज की बात करें तो सुभारती मेडिकल कॉलेज 1996 का कॉलेज है, 150 सीट्स इसमें अवेलेबल है। एरा मेडिकल कॉलेज में 1997 का 150 सीट्स अवेलेबल है। इस तरह से रोहिलखंड मेडिकल कॉलेज हो गया, Rama institute of medical science, Saraswati institute of medical science, Tirthankar हो गया, Hind institute Barabanki hundred seats available है। और school of medicine Sharda university में 250 सीट अवेलेबल है और रोहिलखंड में भी 250, सबसे ज़्यादा सीट रखने वाला यही दो कॉलेज है। अगर हम टोटल private की बात करें तो लगभग में 4700 सीट्स पे एडमिशन मिलेगा। यस, 47 पे मिलेगा। डेंटल तो चलो भैया, जिसको लेना है इस तरह से डेंटल को देख लेना। ये सारे डिटेल्स इस पे अवेलेबल है। पूरा ब्रोशर को ध्यान से पढ़ के और काउंसलिंग में भाग लेना है। एक और यहाँ पे मैं बता दूं कि वैसे स्टूडेंट जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है और राउंड वन में, राउंड टू में, तो वो मॉपअप में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या है यूपी काउंसलिंग में कि मॉपअप में तो सीट ही नहीं बचता है। इसीलिए कोशिश करना है कि राउंड वन में ही यूपी का रजिस्ट्रेशन कर ले ताकि आपको सीट मिल जाए। और राउंड टू में यूपी का रजिस्ट्रेशन नहीं होता है, सिर्फ Choice filling होगा और आपका काम खत्म। तो जो रजिस्ट्रेशन किए हैं उनको बहुत फायदा होगा और सीट मिलेगा। तो ये इंफॉर्मेशन ब्रोशर जो है इसको आप एकदम ध्यान से पढ़ लेना। कोई इसमें दिक्कत हो तो आप हमारे एक्सपर्ट से बात करें। यही सर्विस बॉन्ड का बात था यहाँ पे। और पूरा यहाँ पे Re registration, security fees, counselling procedure सब मेंशन है। काउंसलिंग प्रोसीजर कैसे होगा हम थोड़ा सा बता देते हैं। यहाँ पे जब आप 12 नंबर पेज पे जाओगे, देखो यहाँ पे सिक्योरिटी अमाउंट जो है वो आपने 2 लाख रुपया का पेमेंट जो करोगे वो ऑनलाइन जमा करना, ये सारा चीज बताया गया है। और अगर आपको सीट मिल जाएगा तो राउंड वन में, और आप नहीं लोगे एडमिशन तो 2 लाख रुपया खत्म हो जाएगा। अगर आपको सीट नहीं मिला तो आपको 2 लाख रुपया वापस हो जाएगा जिस अमाउंट, जिस अकाउंट से आपने पेमेंट किए हैं। अच्छा, तो एक और बात क्वेश्चन होता है कि मुझे सिक्योरिटी अमाउंट कब मिलेगा, तो सिक्योरिटी अमाउंट जो आपको है वो 2 राउंड काउंसलिंग कंप्लीट हो जाएगा तब मिल जाएगा, तो समय लगेगा लेकिन आपको अमाउंट मिल जाएगा। यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट बात है कि चॉइस फिल करने के बाद चॉइस को लॉक करना बहुत ज़रूरी है यूपी में, तभी आपका अलॉटमेंट आएगा। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, क्लियरली मेंशन है। चॉइस फिलिंग के पश्चात चॉइस लॉक करना अनिवार्य होगा। चॉइस लॉक ना करने की दशा में सीट आवंटन नहीं होगा, समझ रहे हो? तो बड़े आराम से चॉइस फिल कर लेना है, उसको लॉक कर देना है। उसके बाद बात करते हैं कि आ, वही लिखा हुआ है कि प्रथम चक्र के नहीं हुआ था, यहाँ पे सारा चीज मेंशन है, आप यहाँ पे सीटों को, चीजों को चेंज कर सकते हो। मॉपअप राउंड में मैंने जो से बता दिया आपको कि जो रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं वो भी कर सकते हैं, और ये सारा डिटेल्स इसमें रजिस्ट्रेशन चार्ज ऑलरेडी बताया हुआ मैंने, ये सारा चीज़ यहाँ पे मेंशन है। और ये नोडल सेंटर का इसमें अभी कोई यूज़ नहीं है, जब आएगा तो बताएंगे कब क्या आता है। अगर कोई दिक्कत हो तो आप हमारे एक्सपर्ट से ज़रूर बात करें। होप सो वीडियो अच्छे लग रहे हैं, मिलता है अगले वीडियो में। Bye, take care, see you again.